सस्क्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ फ्रंट और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ज़रूर लीजे बात बोलेगी की नए एपिसोड में आपका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे गांधी की प्रिये और आजादी की लड़ाई के सबसे बड़ी महिला नेता सरोजनी नायडू की और सरोजनी नायडू से गांधी के रिस्तों की सरोजनी नायडू कई मामलों में बहुत खास थी सिर्फ यही नहीं कि वो इस दौर में जब गांधी का नित्रत आया उस दौर में कॉंग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला थी उसके पहले एनिवेसेंट होई थी कॉंग्रेस की अध्यक्ष लेकिन सरोजनी नाइडू कई मायनों में मुल्क को नित्रत देने की छमता रखती थी और उन्होंने वो नित्रत दिया उस दौर में जब औरतें घर से बाहर नहीं निकलती थी औरतों की पढ़ाई लिखाई काफी कम थी उस दौर में सरोजनी नाइडू अपने ढंग से जीवन जीती थी वहुत सवचंद सवाव था बहुत ही मौज मस्ती से रहने व और गांधी उनकी सवचंदता की गांधी उनके आजादी की गांधी उनके सवाव की और गांधी उनके जीवन सैली की भी तारीफ करते थे सरोजनी के खाने पीने उटने बटने के बारे में बड़े किस्से हैं और गांधी उस पे मजाग भी करते थे मजा भी लेते थे जैस उन्होंने पूछा तुम्हारे बच्चे कैसे तयार होते हैं तो का बच्चे तो अपना तयार हो के स्कूल चले जाते हैं फिर मैं उठते हूं तो और ये जीवन सरोजनी ने सुरू से जिया उनके पिता उस जमाने में पीएजडी थे साइंस के और बड़े बैग्यानिक थे औ लेकिन सरोजनी ने कविता लिखना सुरू कर दिया था उसी उमर में तो उनके रुजहान तभी से क्लियर हो गए थे कि उनको ये डॉक्टर दॉक्टर नहीं बनना आए वो यही करेंगी हलाकि उनके पती डॉक्टर हो गए फिर जो उनकी दोस्ती हुई नाइडू साब से ग बंगाली थी और उनका गाउं आज के बंगलादेश वाले इलाके में है और नाइडू साहिब आंधरा के थे तो इन दोनों का रिस्ता उस जमाने के हिसाब से बहुत ही करांतिकारी फैसला था और ये सहरुजिनी के पिता ने भी कभूल किया सुरिनिन आइडी के दो बड़े भाईयों का जिकर आता है बहुत कौमन बरिनात और हिरदेनात और ये दोनों बर्लिन में और लंदन में इन्होंने पढ़ाई की और इनके घर सारे करांतिकारियों के और जो भी रास्तिया अंदोलन के लोग थे उनका अड़ा होते थे जब भ भी आप इस किसम के वहां पढ़े लोगों का जिकर पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि बातचीत का अड़ा वही था जाकित साहब उस अड़े पे आते जाते थे वो सब के पढ़ने लिखने का उटने बैटने का बहस का मुबाइसे का और उसमें माज़वादी भी थे स चलती रहती थी उनके यहां सरोजनी ऐसे महौल में पैदा हुई पली बढ़ी और आगे बढ़ी गांधी से उनकी मैत्री लंदन से ही हुई और वो गिल्चस्प मुलाकात का जिकर दोनों ने अपने अपने धंक से किया है गांधी तब एक अनाथासरम के लिए काम करते थे दंदन में थोड़े दिन के लिए जब थे तो तो वो नीचे जमीन पर बैटके लकड़ी के कटोरे में एक टूटे हुए चमच से कुछ खा रहे थे और सरोजनी वहां पहुंची और उनको देखके वो हस पड़ी क्योंकि गांधी की परसनाल्टी ऐसी ही थी खासतोर से उनक भी उनको पूछा और आपको हैरानी होगी कि इसी इंप्रेशन के बेसिस पे दोनों ने बाद में एक दूसरे का नाम रखा गांधी उनको भारत कोकिला कहा करते थे हम सब जानते हैं उनकी पोईट्री और गाने के गांधी प्रसंसक थे और सरोजनी उनको ने उनको मिकी उसका ना सुरू किया उसमें कान का बड़ा रोल है और गांधी से ऐसा मजा कोई कर ले ये आप कल्पना करें और गांधी को मजा आता था इसमें और सरोजनी से ही नहीं सरोजनी के बच्चों से भी सरोजनी के बच्चे भी अपने आप में काफी महत्पुन रहे हैं और काफ गांदी के चलते नेरू ने दूसरी साधी नहीं की वरना वो पर्मजा से उनकी साधी लगभग तैमानी जा रही थी तो पर्मजा भी बड़े खुले बिजारों की थी उनके बारे में भी एक हिस्सा है कि जब गांदी अचायत किरपलानी और सुचेता किरपलानी की साधी नही उस समय उन्होंने का आपको इसमें बोलने की क्या जरूरत थी दोनों बयस्क हैं दोनों अपने सिसाधी कर रहे हैं आप बीच में काय के लिए अब गांदी को इस पर गांदी मुस्कुरा दिये गांदी हंसते रहे क्योंकि ये लड़की हमको पढ़ा रही है तो गांदी को अच्छा लगा तो इस किसम का रिस्ता इस परिवार से था सरोजनी के लिए हम 42 में सरोजनी गांदी के साथ ही जेल में थी उसी आगा कहां फैलेस में वो भी जेल में थी वो उपर के फ्लोर में रहती थी काफी बिमार उस समय तक होने लगी थी तो वो भी किस्से हैं कि बहुत समय रहे तो वैटमिंटन खेलते हुए अगर उनका दाहिना हाथ काम नहीं कर रहा था सरोजनी का तो गांदी ने वैटमिंटन भी अपने भी बाएं हाथ से कहलना सुरू कर दिया कि नहीं तुमारी इस कमजोरी का लाब में नहीं उठाना चाहता दोनों के रिस्ते ब कुछ उठाके खाया उसके बाद आस्रम का भोजन सिर्फ एक बार किया इतने लंबे कॉंट्रेक्ट में जब करीव तीस साल से ज़्यादा समय पैंतिस साल ये कॉंट्रेक्ट रहा दोनों का संबन रहा इसमें आस्रम का भोजन सरोजनी ने सिर्फ एक बार किया उसके बाद स वासरम का भोजन नहीं करती थी क्योंकि उतना साधा खाना वो खाई नहीं सकती थी और गांधी को इस बात से कोई कभी आपती नहीं हुई और ना उनके समध्नों में इससे कोई फरक सरोजनी के बारे में ये भी बना जाता है कि गांधी ने जब नमक सत्याग्रह किया तो पद्यात्रा में किसी महिला को लेके नहीं गये थे उस डांडी मार्च में कोई भी औरत नहीं थी इसकी आज के तारीख में कई लोग गिंती करते हैं लेकिन जब उन्होंने धर्साना में उसी सत्याग्रह का एक्सेंशन किया धर्साना नमक गुदाम पे हमला कराया सत्याग्रहियों से कि वहां का नमक लूटेंगे तो उस आंदोलन का नेतिशत सरोजनी ने किया था और हम सब जानते हैं कि धर्साना में ही जो कांग्रेजी कायजकरताओं के पीटाई हुई थी, सबसे बुरी तरह जिसका जिकर, एक अमेर की पत्रकार ने अपने अखवार में किया, और फिर उससे अंग्रेजी हुकुमत की बड़ी थूतू हुई, और कांग्रेजी कायजकरता के अहिंसक व्योहार की दुनिया भर में तारीफ हुई ये दिरिस तब क्या होगा ये तो कल्पना की जा सकती है लेकिन बाद में सारेटन वरों ने जो फिल्म बनाई गांधी उसमें इस दिरिस को जिस तरह से पिक्चराइज किया गया था जिस किसी ने भी उसको देखा होगा या देखा उसके दिल पे आज भी वो दिरिस से बहुत चाप छोड़े हुए है उस आंदोलन का ने तो सरोजनी ने किया था सरोजनी के बारे में गांधी उनको दूसरे गोल मेज कंफरेंस में भी लेके गये थे दूसरे गोल मेज कंफरेंस में उन्होंने हिस्सा लिया गां जानते थे कि भासन, भोजन और भ्रमन के बिना ये महिला चैन से नहीं रह सकती, इसके सुवाव में ये है, इसको रोका नहीं जा सकता, सरोजनी के कपड़े लगते, पहनावा, उड़ावा, सब चीजों के बारे में गांधी ये मानते थे, कि ये साही सैली है और ये गांधी स बहुत ज़्यादा मेल नहीं खाती आंदोलन के इससे मेल नहीं खाती इसके बावजूद हम देखते हैं कि सरोजनी के बगैर कॉंग्रेस की सायद ही कोई कमेटी बनी हो सिर्फ वो अध्यक्ष नहीं हुई लगातार काजसमिती में रही लगातार सारे फैसलों में भागीदार और जिस बार उनको नहीं बनाया गया काजसमिती में उस समय तक मुल्क में काफी सारी महिलाएं आ गई थी जब नहीं घरु ने अपनी कमेटी में उनको नहीं लिया अद्यक्ष बनने के बाद तो उस समय तक मिर्दुला सारा भाई से लेके और कई महिलाएं इस पोजिशन में आ गई थी जो ये काम समभाल लेती तो उस मामले में सरोजनी काफी महत्पुन रहे हमारे पूरे आजादी की लड़ाई में औरतों की भागिदारी के हिसाब से उनकी पोईट्री की चर्चा अलग है आजादी के बाद के समय तक उनकी तब्यद लगातार गरबर होने लगी थी इसलिए वो धीरे धीरे किनारे होती गई बाद में उनको उतर पुदेश का राजपाल बनाया गया जो सबसे महत्पुन राज़ था वहीं उनकी तवियत खराब हुई और वहीं उनका स्वारबास हुआ सवागे से उन्होंने गांधी के बाद दम तोड़ा लेकिन उनके साथ ही पूरे आजादी की लड़ाई का एक दोर खतम हुआ और वो दोर वही था जहां से हिंदुस्तानी लड़कियों ने हिंदुस्तानी ओरतों ने पॉलिटिक्स में समाजिक काम में मुल्की आजादी की लड़ाई में हिसा लिया और इसमें सरोजनी सबसे आगे थी और गांधी के लिए अपने से कोई मेल न बैटने के बावजूद वो सबसे प्रिये और सबसे महत्पुन महिला थी आज की कहाने इतने हैं अगली बार हम फिर एक नहीं कहाने के साथ हाजेरो प्रिये और से लिए अपने अपने ड़ाई में आज एक आजाएरो